Regulationofgeneexpression. तो एक्चुअली Gene Expression को हम लोग किस रेफरेंस में या किस कंसेप्ट में समझेंगे? देखिए, बेसिक सा फंडा है जो हमारा डीएनए है, ठीक है, इसमें सारे जीन प्रेजेंट हैं और डीएनए से फॉर्मेशन किसका होता है? आरएनए का, ठीक है, एंड then RNA formation करता है प्रोटीन का। पूरी मॉलिक्यूलर बायोलॉजी इसी पे टिकी हुई है, ध्यान रखिए। और ये प्रोटीन्स या हम एंजाइम भी लिख सकते हैं, ये एंजाइम्स ये आगे चलकर जो भी ट्रेट्स हैं उन ट्रेट्स को ये एक्सप्रेस करते हैं। मोटी मोटी बात ये है। तो जीन जो अपने आप को एक्सप्रेस करते हैं in the form of RNA, and then RNA जो होता है आगे चलकर प्रोटीन या एंजाइम बनाता है। हालांकि आरएनए में जब आप पढ़ते हैं तो स्पेसिफिकली प्रोटीन या एंजाइम बनाने वाला जो आरएनए है जिसके अंदर ये मैसेजेस होते हैं उसे हम लोग एमआरएनए कहते हैं, मैसेंजर आरएनए, राइट। हालांकि दूसरे आरएनए की भी ज़रूरत पड़ती है प्रोटीन बनाने के लिए, जैसे आरआरएनए और टीआरएनए, राइट। तो एग्जैक्टली यह कंसेप्ट क्या होगा कि जो जीन से एक्सप्रेस हो रहा है आरएनए और देन प्रोटीन का फॉर्मेशन हो रहा है, आप इसे किस लेवल पे रेगुलेट कर सकते हैं, सेल किस किस लेवल पे रेगुलेट करेगी। रेगुलेशन क्या है, या प्रोटीन बनेगा या प्रोटीन नहीं बनेगा। अगर सेल को ज़रूरत है तो प्रोटीन बनेगा, अगर सेल को ज़रूरत नहीं है तो प्रोटीन नहीं बनेगा। तो सेल कैसे डिसाइड करेगी और किस किस लेवल पर डिसाइड कर सकती है, है ना, कि या किस पॉइंट पर हम जाके इसको रेगुलेट करें। देखिए, प्रोकैरियोट और यूकैरियोट का फंडा थोड़ा सा अलग है, ध्यान समझिएगा। अगर आप देखें Prokaryotes में, Prokaryotes में जो प्रोटीन सिंथेसिस होता है वो ट्रांसक्रिप्शन के साथ साथ स्टार्ट हो जाता है, राइट। और वहाँ पे कोई क्लियर कट सेपरेशन नहीं होता है, क्योंकि न्यूक्लियस एब्सेंट होता है प्रोकैरियोट में, इसलिए जो ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन की प्रोसेस है, ठीक है, ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन की प्रोसेस है, दोनों ही प्रोसेस साइटोप्लाज्म में होती है। दोनों ही प्रोसेस कहाँ होती है? साइटोप्लाज्म। क्लियर है भाई? डीएनए से आरएनए बनता है तो इसको हम लोग ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं, और आरएनए से प्रोटीन बनता है तो इसे ट्रांसलेशन कहते हैं। तो ट्रांसक्रिप्शन और ट्रांसलेशन दोनों ही कहाँ होता है? साइटोप्लाज्म में। दूसरा पॉइंट ये है कि यहाँ पर नो प्रोसेसिंग, कोई प्रोसेसिंग नहीं होती है। प्रोसेसिंग या आप इसको और अच्छे वर्ड में लिखें स्प्लाइसिंग।
तो प्रोकैरियोट पे स्प्लाइसिंग की भी प्रोसेस नहीं होती है भाई, एमआरएनए बना उसका सीधे ट्रांसलेशन स्टार्ट हो जाता है। तो अगर आपको प्रोकैरियोट की बात करनी है कि वहाँ पर ट्रांसक्रिप्शन को किस लेवल पर रेगुलेट किया जाता है, तो ध्यान रखिएगा कि मैं इसको रेड कलर से लिख देता हूँ, ठीक है। Prokaryotes में, Prokaryotes में जो ट्रांसक्रिप्शनल लेवल है, यानी transcriptional level is the main point of regulationofgeneexpression, gene expression, ठीक है। याद रहेगा कि आप Prokaryotes के केस में अगर देखें तो Prokaryotes के केस में आप जो रेट ऑफ, अ, प्रोटीन सिंथेसिस है या एंजाइम सिंथेसिस है उसको सीधे ट्रांसक्रिप्शनल पे ही रोक सकते हैं, यानी ट्रांसक्रिप्शनल इनिशिएशन। आप एनसीईआरटी जब पढ़ोगे तो वहाँ पे एक लाइन आपको मिलेगा, in prokaryotes control of the rate of transcriptional initiation is the predominant site for control of gene expression. यानी कि ट्रांसक्रिप्शन जब स्टार्ट होने वाला होता है तो ये प्रीडोमिनेंट साइट है, वहीं पर आप जाकर क्या कहते हैं कि रोक सकते हैं, क्योंकि ट्रांसक्रिप्शन एक बार स्टार्ट हो जाता है तो उसके साथ साथ ट्रांसलेशन भी साइमल्टेनियसली स्टार्ट हो जाता है। इधर एक तरफ एमआरएनए बन रहा है, दूसरी तरफ ट्रांसलेशन, तो बड़ी मुश्किल होती है Prokaryotes के केस में, क्योंकि वहाँ न्यूक्लियस एब्सेंट है, यानी न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एक्चुअल में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन ही एब्सेंट है। तो इधर ट्रांसक्रिप्शन स्टार्ट हुआ, उधर ट्रांसलेशन स्टार्ट हो जाएगा। तो इसको थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा कि प्रोकैरियोट और यूकैरियोट के रेफरेंस में जब आपसे बात की जाए तो आपका जवाब अलग-अलग होगा। Prokaryotes में आप सीधे बताओगे कि ट्रांसक्रिप्शनल इनिशिएशन जैसे ही इनिशिएट हो रहा है उसी लेवल पे आप जाकर, अ, रेगुलेट कर सकते हो Gene Expression को, ठीक है। यूकैरियोट्स में थोड़ा सा अलग होगा।